हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Pick a Card Reading। और मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ रही थी पिछली Pick a Card Reading में नेक्स्ट टॉपिक चूज़ करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए मैं नाम नहीं लूँगी because I don't know कितने लोग नाम से कंफर्टेबल हैं। तो हमारे एक यूट्यूब फैमिली मेम्बर का सजेशन था कि मैम थर्ड पार्टी बनाएं एज़ पर पेरेंट्स। तो मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है थर्ड पार्टी कोई भी हो सकता है, पेरेंट्स हो सकते हैं, इन लॉज हो सकते हैं, कोई फ्रेंड, कोई कुलीग हो सकता है। और अगर आप किसी की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं या फिर आपके partner किसी की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं तो वो तो होता ही थर्ड पार्टी है। और देखिए स्पेसिफिकली डिफरेंट डिफरेंट लोगों को लेकर अगर हम थर्ड पार्टी के ऊपर Pick a Card Reading बनाएंगे तो सिर्फ थर्ड पार्टी ही एक टॉपिक रह जाएगा। तो आप इस Pick a Card Reading को पेरेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख सकते हैं जो मैंने अभी बनाई थर्ड पार्टी के ऊपर। और नेक्स्ट बहुत ही ब्यूटीफुल सजेशन था कि मैम हम अपने partner के साथ अपना relationship कैसे स्ट्रॉन्ग करें। तो ज़रूर मैं आपको बहुत अमेजिंग सिंपल टिप्स दूंगी जिससे कि आप अपने partner के साथ अपना relationship स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो इसके ऊपर भी मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगी। एंड ज़्यादातर लोगों ने No Contact, उनकी फीलिंग्स का टॉपिक मेंशन किया हुआ था और इसीलिए मैंने आज ये टॉपिक भी चूज़ किया। और दूसरा टॉपिक जो बहुत सारे लोगों ने मेंशन किया था वो था उनकी ट्रू फीलिंग्स। तो यहाँ पे देखिए अगेन स्पेसिफिकली हर इंसान की ट्रू फीलिंग्स लेकर बनाएंगे तो सिर्फ एक ही टॉपिक रह जाता है। तो इसमें आप क्रश की भी फीलिंग्स देख सकते हैं या फिर you know अगर आपकी किसी से बात नहीं हुई या वन साइडेड love है तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ब्रॉडर लेवल के लिए आप उनकी फीलिंग्स देख सकते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक यही होगा हमारी Pick a Card Reading का। एंड इसी के साथ साथ आज की Pick a Card Reading शुरू करते हैं। टॉपिक आप सब लोग जानते हैं, No Contact, यानी कि बहुत टाइम से अगर आपकी उनके साथ बात नहीं हो रही है और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि भाई वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, वो आपको मिस करते हैं या नहीं करते हैं, या फिर वो आपको Contact करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। तो इस तरीके के कोई भी सवाल अगर आपके मन में आ रहे हैं तो इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करके आपके सवालों का जवाब आपको मिल सकता है। तो फर्स्ट पाइल में हमारे पास ब्लू पिरामिड है एंड जिनका you know birth month March, June, सितंबर, दिसंबर है उनके लिए भी फर्स्ट पाइल है। एंड सेकेंड पाइल में हमारे पास टाइगर्स आई क्रिस्टल है एंड जिनका बर्थ मंथ जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर है उनके लिए यहाँ पे पाइल टू रहेगा। एंड थर्ड पाइल के लिए हमारे पास वाइट क्रिस्टल है और जिनका बर्थ मंथ फरवरी, मई, अगस्त, नवंबर में है उनके लिए थर्ड पाइल रहेगा। तो एज़ यूजुअल आप चाहें तो यहाँ पे वीडियो पॉज कर सकते हैं। आंखें बंद करके आप जिनके बारे में भी you know जानना चाहते हैं, जिनसे आपका बहुत टाइम से कोई Contact नहीं है, उनको सोचेंगे और आंखें खोल के जो भी पाइल आपको अट्रैक्ट करता है, अगर आप इंट्यूटिवली पाइल चूज़ कर रहे हैं आप उसको चूज़ कर लेंगे। और बर्थ मंथ के हिसाब से जो लोग पाइल चूज़ कर रहे हैं उनके लिए तो बहुत आसान है कि आपके लिए क्या पाइल है।
और ये एक टाइमलेस रीडिंग है, तो जब भी भी ये सवाल आपके मन में आता है, ये रीडिंग आपके सामने आती है, आपके सवाल का जवाब आपको इस रीडिंग में मिल सकता है। तो चलिए जी शुरू करते हैं आपकी Pick a Card Reading. अगर आपने पाइल वन यानी कि ब्लू पिरामिड को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ मंथ मार्च, जून, सितंबर, दिसंबर में से एक है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल वन जिनके बारे में भी सोच के आपने ये पाइल चूज़ किया है, यानी कि जो भी आपके लव्ड वन हैं जिनके साथ आप No Contact जोन में हैं, किसी भी रीज़न की वजह से आपकी उनसे बात नहीं हो पा रही है, वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या उनका थॉट, फीलिंग, इमोशन, इंटेंशन आपके लिए है। तो यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही क्लियर है पाइल वन कि उनके मन में आपके लिए प्यार है, love है, केयर है, क्योंकि सबसे पहला कार्ड हमारे पास है किंग ऑफ कप्स और ये कार्ड कहीं फीलिंग्स, इमोशंस, love, केयर, प्यार, मोहब्बत की बात करता है। तो फिर से मैं कहूँगी कि ऐसी Energies उनके मन में आपके लिए हैं, वो आपके बारे में सोचते हैं, वो आपको मिस करते हैं। और देखिए कहीं यहाँ पे ten of cups, diamond ring and ring के कार्ड्स भी एक हमेशा के लिए आपके साथ टुगेदरनेस चाहने की बात करते हैं। रिंग एंड डायमंड रिंग का कार्ड एक ही Energies को कंफर्म करता है और हम सब जानते हैं रिंग you know partner तभी देते हैं जब एक कमिटमेंट relationship में चाहते हैं, हमेशा के लिए साथ चाहते हैं, शादी चाहते हैं, एंगेजमेंट चाहते हैं, तो कुछ ऐसा ही वो आपके साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे टेन ऑफ कप्स का कार्ड भी फैमिली की बात करता है, कहीं टुगेदरनेस की बात करता है, या फिर मैं कहूँगी हमेशा के लिए एक कंपेनियनशिप, हमेशा के लिए टुगेदरनेस चाहने की बात करता है, जो कि वो चाहते हुए दिख रहे हैं। And wheel of fortune reverse का कार्ड कहता है कि कहीं किसी वजह से वो स्टक महसूस कर रहे हैं। ये जनरल रीडिंग है, सब पाइल वन के partner या फिर जिनके बारे में भी सोच के आपने ये पाइल चूज किया है उनके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि हो सकता है जो भी सर्कमस्टांसेस हैं, सिचुएशन है, उसकी वजह से वो मूव ऑन करना चाह रहे हैं, यानी कि वो आपके साथ टुगेदरनेस चाह रहे हैं, शादी चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं, और जो भी सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस है जिनकी वजह से अगर ऐसा नहीं हो पा रहा है, आप दोनों की बातचीत नहीं हो रही है, तो उनको ऐसा लग रहा होगा कि चलो भाई मूव ऑन ही कर जाते हैं, लेकिन वो मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं, वो बहुत इस सिचुएशन में स्टक हैं, बहुत ज़्यादा अटका हुआ महसूस कर रहे हैं, यानी कि फिर से मैं एक बारी बोल रही हूँ कि आपसे वो मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं। मेज का कार्ड स्ट्रेटेजी की बात करता है, फिगरिंग आउट, मास्टरमाइंड की बात करता है, तो कहीं मन ही मन डीपर लेवल के लिए उनके मन में यही चलता रहता है कि क्या करें जिससे कि आप दोनों के बीच में चीज़ें ठीक हो जाएं, जिससे कि आप लोगों के बीच में रिकन्सिलिएशन हो जाए, या फिर जो भी इश्यूज़ की वजह से ब्रेकअप अगर हुआ है या फिर No Contact जोन में है उसको you know ठीक करें और फिर से बातचीत आप लोगों की शुरू हो। मास्टरमाइंड का कार्ड कहता है, मास्टरमाइंड इसमें लिखा हुआ है और इसका मतलब यही है कि थोड़ा सा अगर चीज़ों को मैनिपुलेट भी करना पड़े रिकन्सिलिएशन के लिए, आपसे बात करने के लिए, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील भी करना पड़े तो उसके लिए भी वो रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। स्ट्रेटजी का कार्ड कहता है कि एक प्लानिंग उनके मन में रह रही है कि अगेन किस तरीके से चीज़ों को बेटर करें। और कहीं इसी चीज़ से रिलेटेड यहाँ पे माइस का कार्ड कहता है कि एक फ़िक्र है, एक चिंता है। देखिए माइस यानी कि चूहे कैसे कुरेद कुरेद के you know कुतर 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 करते हैं, तो कहीं एक you know back of the mind में होता है ना कि एक रेस्टलेस सी फीलिंग है, एंजाइटी है, टुक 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 कोई चीज़ आपको तंग कर रही है, परेशान कर रही है, तो कुछ ऐसी ही Energies उनके लिए रहती हुई दिख रही हैं। यहाँ पर page of swords, lipstick and mountain के कार्ड्स एक दो चीज़ें कहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है पाइल वन आप किसी और से बात कर रहे हैं उनके अलावा और इस चीज़ को वो ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे आपको स्टॉक कर रहे हैं, आपके इनफैक्ट मैं कहूँगी हर मूव पे उनका अटेंशन है, हर मूव को वो दूर से देख रहे हैं, हर आपसे रिलेटेड जानकारी को वो जानना चाह रहे हैं या फिर उनकी नज़र में है एंड काफ़ी जेलस फील कर रहे हैं, काफ़ी you know इस चीज़ को लेकर उनको बुरा लग रहा है। और कुछ पाइल वन के लिए हो सकता है कि जिनके बारे में भी सोच के आपने ये पाइल चूज़ किया है वो कहीं आपको जेलस फील कराने के लिए किसी और के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, किसी और के साथ फ्लर्ट कर रहे हैं, किसी और के साथ इंटरैक्शंस कर रहे हैं। एंड देखिए अगेन मैं कहूँगी दोनों ही सिनेरियो में सोशल मीडिया पे आपको स्टॉक कर रहे हैं, हर आपसे रिलेटेड चीज़ के बारे में उनको जानकारी है, हर आपसे रिलेटेड चीज़ की उनको खबर है, हर चीज़ के बारे में you know आपसे रिलेटेड वो बहुत क्यूरियस होके जानना चाह रहे हैं। तो नटशेल में अगर हम देखें पाइल वन, तो यहाँ पे ये कार्ड्स यही कहते हैं कि वो आपको मिस करते हैं, आपको याद करते हैं, आपके लिए उनके मन में बहुत love, केयर, प्यार, मोहब्बत है और आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं। यस, यहाँ पर देखिए बर्ड्स का कार्ड कहता है कि वो आपसे हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशंस करना चाह रहे हैं, आपको फ़ोन करना चाह रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ एक नर्वसनेस भी महसूस कर रहे हैं, साथ ही साथ बहुत कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे हैं आपको कॉल करने के लिए, आपसे कनेक्ट करने के लिए। हो सकता है पाइल वन आपने या उन्होंने बहुत स्ट्रांगली उस टाइम पे कहा हो कि भाई अब बात नहीं करेंगे, अब आगे से एक दूसरे से कनेक्ट नहीं करेंगे, और इसी वजह से उतना कॉन्फिडेंट वो नहीं महसूस कर रहे हैं या फिर कोई भी रीज़न रह सकता है। लेकिन बर्ड्स का कार्ड अगेन मैं कहूँगी बहुत क्लियरली कहता है कि वो आपसे फ़ोन कॉल पे बात करना चाह रहे हैं या फिर अदरवाइज़ भी you know conversations करना चाह रहे हैं, आपसे you know दिल की बातें शेयर करना चाह रहे हैं। और कुछ पाइल वन के लिए हो सकता है कि उनको कहीं डर लगता है लोग आपके और उनके बारे में बात ना करें और इसीलिए कहीं एक नर्वसनेस वो महसूस कर रहे हैं। एंड यस, मैंने आपको बताया कि वो आपके साथ मैरिज, कमिटमेंट, इंगेजमेंट या फिर इस तरीके से जो भी एक टुगेदरनेस से रिलेटेड चीज़ें होती हैं वो चाहते हुए दिख रहे हैं। तो ये था पाइल वन, जिनके बारे में भी सोच के आपने ये पाइल चूज़ किया, उनकी करंट Energies. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी, आपको आपके सवालों का जवाब मिला, तो आपको पता है आपको क्या करना है, इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है। और अगर आपने पाइल टू यानी कि टाइगर्स आई क्रिस्टल को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ मंथ जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर में है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल टू कार्ड्स क्या कहते हैं। जिस भी लव्ड वन के साथ आपका अभी बातचीत नहीं हो रही है, आप No Contact जोन में हैं, उनकी क्या करंट Energies हैं, थॉट्स हैं, फीलिंग्स हैं, emotions हैं, इंटेंशंस हैं आपके लिए। तो सबसे पहली चीज़ पाइल टू ये कार्ड्स कहते हैं कि उनके मन में फीलिंग्स हैं, emotions हैं, लेकिन वो बिल्कुल भी आपको अदरवाइज़ भी जाहिर नहीं करते होंगे। यहाँ पे देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं water and queen of swords reverse, और ये दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी Energies की बात करते हैं। वाटर का कार्ड emotions, फीलिंग्स की बात करता है, क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है। तो कहीं देखिए मन ही मन उनका मन तो कर रहा है आपसे कनेक्ट करने का, आपसे बात करने का, या फिर आपके लिए उनके मन में फीलिंग्स हैं, emotions हैं, love है, लेकिन कितनी बारी होता है ना लोग खुद को भी नहीं एक्सेप्ट करते हैं कि उनके मन में सामने वाले के लिए फीलिंग है। तो कुछ ऐसी सी Energies उनकी रहती हुई दिख रही हैं। जो भी सिचुएशन है उसमें बहुत ही लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। और कुछ पाइल टू के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल है, क्योंकि यहाँ पे देखिए क्वीन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है, जिनकी तरफ से इन्वॉल्वमेंट है, इंटरफेरेंस है। ये फीमेल कोई भी हो सकती हैं, लेकिन इनकी बहुत हो सकता है कि एक मदरली Energies हैं और थोड़ी सी ऑब्सेसिव हैं, थोड़ी सी पॉजेसिव हैं इनके लिए, और थोड़ा सा हो सकता है कि बहुत प्रोटेक्टिव भी इनके लिए हों, जिनकी काफ़ी एक इन्वॉल्वमेंट है। तो फिर से मैं कहूँगी कोई फीमेल हैं जो बहुत लॉजिकल हैं, बहुत ज़्यादा माइंड से चलती हैं, हो सकता है माइंड गेम्स भी खेलती हों, ये फीमेल कोई भी हो सकती हैं जिनके बारे में भी सोच के आपने ये पाइल चूज़ किया है। कुछ के लिए उनकी मदर हो सकती हैं, कुछ के लिए उनकी फीमेल फ्रेंड हो सकती हैं, कुछ के लिए उनकी कोई कुलीग हो सकती हैं, कुछ के लिए सिस्टर हो सकती हैं, कुछ के लिए उनके लाइफ partner हो सकते हैं। अगेन कोई भी फीमेल हो सकती हैं जिनके बारे में सोच के आपने ये पाइल चूज़ किया है। उनकी लाइफ में जिनकी काफ़ी एक इन्वॉल्वमेंट है, जिनकी काफ़ी एक इंटरफेरेंस है, जो थोड़े से माइंड गेम्स खेल रही हैं और ये काफ़ी प्रोटेक्टिव ऑब्सेसिव हैं you know आपके लव्ड वन के लिए। और कहीं देखिए ओवरऑल के लिए अगर मैं देखूं तो आपके लव्ड वन अभी इस कनेक्शन को ख़त्म करना चाहते हैं। यहाँ पे डेथ एंड कॉफिन के cards again you know ending और बिगनिंग की बात करते हैं। तो इनफैक्ट ये एंडिंग बिगनिंग किसी भी तरीके की हो सकती है। कुछ पाइल टू के लिए हो सकता है जिनके बारे में सोच के आपने ये पाइल चूज़ किया है, जो भी इश्यूज आप लोगों के बीच में हैं उनको एंड करके आपके साथ एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं। लेकिन ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि इस relationship को एंड करना चाह रहे हैं, इस relationship को ही फिर से मैं कहूँगी ख़त्म करना चाह रहे हैं। और काफ़ी देखिए उनकी इमेच्योर Energies रही होंगी जब आप लोग एक दूसरे से कनेक्टेड थे, या फिर अभी भी बहुत इमेच्योर तरीके से वो इस सिचुएशन को डील कर रहे हैं। और दूसरी चीज़ देखिए वो बिल्कुल भी कमिटमेंट के लिए रेडी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है वो आपके साथ कनेक्ट करना चाह रहे हैं, आपके लिए उनके मन में फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, उनको आपकी परवाह है, लेकिन वो फ्यूचर आपके साथ नहीं सोच रहे हैं, वो कमिटमेंट आपके साथ नहीं चाह रहे हैं, या फिर अभी you know वो कमिटमेंट के मूड में नहीं है, बहुत एक सीरियस relationship के फ्रेम ऑफ माइंड में नहीं है। यहाँ पे देखिए the fool and page of wands reverse के कार्ड्स, फिर से मैं कहूँगी एक बहुत केयरलेस एटीट्यूड की बात करते हैं, एक बहुत केयर फ्री Energies की बात करते हैं, एक बहुत इमेच्योर Energies की बात करते हैं जो कि you know उनकी रहती हुई दिख रही हैं। लेकिन साथ ही साथ देखिए एप्पल का कार्ड कहीं फॉरबिडन फ्रूट की बात करता है, टेम्पटेशन की बात करता है, तो आपसे कनेक्ट करने की एक टेम्पटेशन, एक you know चाह उनके मन में है। तो फिर से देखिए नटशेल में वो कहीं आपकी परवाह करते हैं, आपके लिए उनके मन में फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, वो आपसे कनेक्ट भी करना चाहते हैं, वो आपसे बातचीत भी करना चाहते हैं। यहाँ पे स्टार्स का कार्ड भी कहीं you know एक फीलिंग्स, इमोशंस की बात करता है, एक पॉजिटिविटी की बात करता है जो आपसे उन्हें मिलती है, जो आपके साथ वो फील करते हैं। तो कहीं देखिए फिर से स्टार्स का कार्ड भी आपसे कनेक्ट करने की भी बात करते हैं और एप्पल का कार्ड फिर से मैं कहूँगी एक बहुत टेम्पटेशन इसी चीज़ को लेकर रहने की भी बात करते हैं। बार बार उनका मन करता होगा कि you know कर लेते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन फिर बहुत लॉजिकली अपनी इसी फीलिंग को वो सप्रेस भी कर देते हैं। और यहाँ पे देखिए वॉल्केनो का कार्ड इरप्शन की बात करता है, टॉवर मोमेंट की बात करता है और देखिए ये कार्ड भी कहीं कहता है कि अपनी फीलिंग्स को, अपनी इमोशंस को वो सप्रेस करते जा रहे हैं, उसको बाहर नहीं निकलने दे रहे हैं। और अगेन मैं कहूँगी कि खुद को भी नहीं वो एक्सेप्ट कर रहे हैं कि उनके मन में आपके लिए फीलिंग्स हैं, उनके मन में आपके लिए प्यार है। कैलकुलेटर का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। सबसे पहली चीज़, हर चीज़ को ना बहुत कैलकुलेट करने की बात करता है, हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करने की बात करता है, लॉजिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है। और कहीं देखिए यहाँ पर financial strain, money problem, survival लिखा हुआ है, तो हो सकता है कि उनकी फाइनेंशियल पोजीशन अभी थोड़ी सी you know अच्छी नहीं है, या मैं कहूँगी ख़राब है, मनी को लेकर इश्यूज़ हैं, उनका प्रोफेशनल फ्रंट इतना बढ़िया नहीं चल रहा है, या फिर प्रोफेशनल फ्रंट में करियर में इश्यूज़ हैं और उनको ऐसे लग रहा है कि अभी वो पूरी तरीके से सेटल्ड नहीं है, पूरी तरीके से you know stable नहीं है खुद से, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो कैसे लें। और ये भी एक चीज़ हो सकती है जो उनको होल्ड बैक कर रही है आगे बढ़ने के लिए। यहाँ पे क्रॉस का कार्ड कहीं इसी चीज़ को लेकर या फिर अदरवाइज़ भी बर्डन रहने की बात करता है, स्ट्रेस की बात करता है, कहीं बहुत एक प्रेशर टेंशन भी महसूस करने की बात करता है, जो कि you know जिनके लिए भी आपने सोचकर ये पाइल चूज़ किया है वो महसूस कर रहे हैं। तो नटशेल में फिर से मैं आपको यही कहूँगी पाइल टू कि आपके लिए उनके मन में फीलिंग्स हैं, बहुत एक टेम्पटेशन भी हो रही है आपसे कनेक्ट करने के लिए, आपके साथ बहुत एक पॉजिटिविटी वो महसूस करते हैं। और कहीं देखिए यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आपको अगेन बहुत कॉल करना चाह रहे हैं, आपसे you know मिलना चाह रहे हैं, आपको ईमेल करना चाह रहे हैं, मैसेज करना चाह रहे हैं, लेकिन क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो खुद को होल्ड बैक कर रहे होंगे और लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स इमोशंस को सप्रेस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल है जो माइंड गेम्स खेल रही हैं आप दोनों के बीच में, कहीं एक डिस्टेंस क्रिएट कर रही हैं। एंड यहाँ पे देखिए क्या वो आपको कांटेक्ट करेंगे या नहीं करेंगे, तो कार्ड्स कहते हैं कि हो सकता है आपको कांटेक्ट वो कर भी दें, लेकिन कहीं कमिटमेंट नहीं देंगे, लेकिन कहीं एक सीरियसनेस आपको नहीं उनके बिहेवियर में दिखेगी। बहुत एक इमेच्योर, केयरलेस या फिर केयर फ्री सा एटीट्यूड उनका रहेगा और कहीं वो इस relationship को एंड भी करना चाह रहे हैं। तो फिर से देखिए आगे ये relationship नहीं बढ़ता हुआ दिख रहा है और चांसेस यही हैं कि वो आपको कांटेक्ट नहीं करेंगे हाल फिलहाल, या फिर जब भी, भी आप रीडिंग देख रहे हैं उससे नेक्स्ट थ्री मंथ्स में।
इसके बावजूद कि वो आपको कॉल करना चाह रहे हैं, मैसेज करना चाह रहे हैं। तो ये थी पाइल टू आपकी रीडिंग और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने पाइल थ्री यानी कि वाइट क्रिस्टल चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ मंथ फरवरी, मई, अगस्त, नवंबर में से एक है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल थ्री कार्ड्स क्या कहते हैं। जो भी आपके लव्ड वन हैं, जिनसे आपकी बातचीत बंद है, No Contact जोन में है, उनकी अभी क्या करंट Energies हैं, क्या वो आपके बारे में सोच रहे हैं, फील कर रहे हैं, क्या उनकी आपके लिए इंटेंशन है, और जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं उससे नेक्स्ट थ्री मंथ्स में वो आपको कांटेक्ट करेंगे या नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहली चीज़ पाइल थ्री मुझे दिख रही है, किसी ना किसी लेवल पे किसी ना किसी तरीके से एक cheating इस relationship में रही या फिर cheating, unfair energies, injustice reason रहा आप लोगों की बातचीत बंद होने के लिए। यहाँ पे देखिए five of swords, seven of swords reverse and high priestess के कार्ड इन्हीं Energies को कंफर्म करते हैं। ये सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ पाइल थ्री के लिए हो सकता है कि सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस ऐसे थे जहाँ पे relationship के साथ किसी ना किसी लेवल पे अनफेयर चीज़ें रहीं, एक इनजस्टिस रहा। कुछ के लिए हो सकता है कि पाइल थ्री आपकी तरफ से एक cheating या फिर अनफेयर Energies रहीं। कुछ पाइल थ्री के लिए हो सकता है जिनके बारे में सोच के आपने ये पाइल चूज़ किया है उनकी तरफ से एक अनफेयर Energies या फिर किसी भी लेवल पे cheating रही। और देखिए मैंने हमेशा कहा है पाइल थ्री cheating सिर्फ ये नहीं होती है कि आप अपने partner के अलावा किसी और में ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं या फिर किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं या आपके partner आपके अलावा किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, उनसे ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं। cheating तब भी होती है जब वो अटेंशन, जब वो केयर you know आप दोनों एक दूसरे को नहीं दे रहे हैं किसी भी रीज़न की वजह से। तो इसी तरीके से देखिए cheating के सब के लिए डिफरेंट रीजंस रहे होंगे या फिर अभी भी हैं, या तो ब्रॉडर लेवल के लिए हम देखें आप किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे थे या आपके partner किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे थे, ये एक सिनेरियो रहेगा। दूसरा देखिए क्योंकि यहाँ पे हाई प्रीस्टेस रिवर्स का कार्ड है तो हो सकता है कि वो ट्रांसपेरेंसी आप दोनों में से किसी एक ने नहीं रखी इस relationship में, किसी तरीके का झूठ बोला, किसी तरीके से चीज़ों को मैनिपुलेट किया, कहीं you know बहुत ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी ट्रांसपेरेंट नहीं थे, झूठ बोले। कुछ के लिए हो सकता है कि हेल्दी झूठ हो, यानी कि you know आपका इंटेंशन, या फिर अगर आपके partner ने या जिनके बारे में सोच के आपने ये पाइल चूज़ किया है उनका इंटेंशन गलत नहीं था, उनका इंटेंशन बहुत प्योर था, इस relationship को बचाना था, इस relationship को सेव करना था, तो किसी भी रीज़न की वजह से झूठ आपने या आपके partner ने बोले या फिर बोलना पड़ा।
या फिर कुछ चीज़ें छुपाई, कुछ सीक्रेट्स रखे, जिसकी वजह से आप लोगों के बीच में रिफ्ट रहा होगा या फिर अभी भी रिफ्ट चल रहा है। और इस सिनेरियो में देखिए आपके partner कहीं बहुत ही अगर हम डीपर लेवल के लिए देखें, यानी कि बहुत डीप उनकी फीलिंग्स इमोशंस में जाएं, तो उनके मन में फीलिंग्स तो हैं, वो इस relationship को इम्प्रूव तो करना चाहते हैं और कहीं देखिए आपके बारे में सोचते भी हैं, मन ही मन उनको ये भी लगता है कि एक चांस तो इस relationship को आपको देना चाहिए उनको। और अगर देखिए आपकी तरफ से रहा तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि उनको लगता है कि उनको आपको चांस देना चाहिए, और उनकी तरफ से रहा तो उनको लगता है आपको उनको चांस देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्लोवर का कार्ड रिस्क लेने की बात करता है, एक चांस देने की बात करता है। तो कुछ ऐसा ही मन ही मन वो महसूस कर रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए बहुत अपनी फीलिंग्स इमोशंस को लेकर इन कंट्रोल रहते हुए दिख रहे हैं, बहुत लॉजिकली, बहुत डिटैचमेंट के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए डोंकी का कार्ड उनकी तरफ से बहुत एक जिद, बहुत एक स्टबन Energies की बात करता है, यानी कि जो कह दिया उससे वो हटना नहीं चाह रहे हैं, उसमें वो किसी भी तरीके से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाह रहे हैं या फिर उसको लेकर बहुत रिजिड रहते हुए दिख रहे हैं। कहीं देखिए जो भी इश्यूज़ आप दोनों के बीच में रहे, उनको लगता है पहले चीज़ें हील होनी चाहिए, एक बैलेंस आना चाहिए, आपके और उनके गोल्स अलाइन होनी चाहिए, आपकी और उनकी फीलिंग्स अलाइन होनी चाहिए। और कहीं रिंकल शर्ट का कार्ड इम्परफेक्शन की बात करता है, इम्प्रेशन की बात करता है, तो कुछ चीज़ों ने ना बहुत गहरा एक छाप उनके मन में छोड़ा है। और यहाँ पे देखिए मैंने आपको अभी बताया किसी तरीके की अनफेयर Energies, किसी तरीके का इनजस्टिस वो महसूस कर रहे हैं। फिर से कहूँगी कुछ पाइल थ्री की तरफ से हो सकता है, कुछ के लिए जिनके बारे में आपने सोच के ये पाइल चूज़ किया है उनकी तरफ से अनफेयर Energies रह सकती हैं, लेकिन बहुत एक गहरा you know इस चीज़ ने इम्प्रेशन छोड़ा है जो उनको ऐसा लग रहा है कि भाई ये अब ठीक नहीं हो सकता है, अब किसी भी तरीके से इस चीज़ को you know नहीं ठीक करा जा सकता है। बोलते हैं ना कुछ गलतियाँ हैं जो सुधारी नहीं जा सकती हैं, तो इस तरीके की एक Energies उनकी रह रही हैं। एवोकाडो का card again smoothening over, butter up, consistency की बात कर रहे हैं। तो कहीं देखिए जो उन्होंने कह दिया, जो उन्होंने कर दिया, वो उसी पर ही कायम रहना चाह रहे हैं। और यहाँ पे moon, child, clover and stork के कार्ड्स कहते हैं कि अगेन मन ही मन एक फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, चीज़ों को इम्प्रूव करना चाह रहे हैं। उनको ये भी लग रहा है कि भाई एक चांस तो देना चाहिए, लेकिन कहीं you know उनको ऐसा लगता है कि भाई चांस देने के बाद भी चीज़ें सुधरेंगी नहीं। ये ऐसा एक चीज़ हो गई है relationship में, सबके लिए डिफरेंट चीज़ रहेंगी जो सुधर ही नहीं सकती हैं। उसने एक छाप छोड़ दिया है, उसने बहुत एक इम्प्रेशन you know create कर दिया है जो कि ठीक नहीं हो सकता है। और उसी चीज़ पे वो कायम हैं, एक ज़िद है, एक स्टबन Energies हैं कि बस अब इस relationship में आगे नहीं बढ़ना है। तो मुझे नहीं लगता कि जब भी, भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं उससे नेक्स्ट थ्री मंथ्स में पाइल थ्री वो आपको कॉल करेंगे, वो आपसे कनेक्ट करेंगे। कहीं वो एस्केप करते हुए दिख रहे हैं, बचते बचाते हुए दिख रहे हैं, यानी कि आप कभी सामने भी उनके आ जाते हैं सोशल मीडिया पे या अदरवाइज़, तो वो कहीं you know नज़रें बचा लेंगे या फिर you know ignore कर देंगे, अवॉइड कर देंगे, वो कन्फ्रंट चीज़ों को नहीं करते हुए दिख रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी एक एस्केपिज्म वाली Energies उनकी अब से लेकर अगले तीन महीने में रहती हुई दिख रही हैं जब भी भी ये रीडिंग आप देख रहे हैं। और कहीं जो भी वो फील कर रहे हैं या फिर जो भी उनके emotions हैं वो नहीं एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, वो इस relationship से विड्रॉ करना चाह रहे हैं। और रीज़न मैंने आपको बताया, किसी भी तरीके की अनफेयर Energies, cheating रहती हुई दिख रही हैं, बहुत डिटैचमेंट के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, बहुत you know logically या फिर माइंड से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। तो ये था पाइल थ्री आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।